तो कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूँ सभी काफ़ी बढ़िया होंगे। तो भाई आज की वीडियो काफ़ी खास रहने वाली है आप सभी के लिए। तो भाई आज की वीडियो में ना हम swift के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि भाई इस गाड़ी का भी एक अपना ही रुतबा है और इस गाड़ी की काफ़ी तगड़ी फैन फॉलोइंग रहने वाली है। तो बेसिकली आज हमने इसके we x I automatic वाले वेरिएंट के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि अगर एक बंदा ऑटोमेटिक वेरिएंट एक बार चला लेता है तो भाई मेरे हिसाब से उस बंदे को उस गाड़ी की लत लग जाती है और मेरे हिसाब से वो बंदा ऑटोमेटिक को छोड़कर मैनुअल नहीं चला सकता। तो बेसिकली आज हम इसका ना V X I automatic variant के बारे में बात करने वाले हैं और इस गाड़ी के फीचर्स के बारे में बात करने वाले हैं। और इसके अलावा अगर आप इस गाड़ी को दो हज़ार तेईस में ख़रीदते हो तो आपको कितना कुछ प्राइस देखने को मिल जाता है। उससे पहले अगर आप में से किसी भी बंदे को अपनी गाड़ी का रिव्यू करवाना हो या चैनल पर कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करनी हो तो भाई डिस्क्रिप्शन में मेरी gmail है, Contact जरूर करें। इस गाड़ी के इंजन की बात करें तो आपको इस गाड़ी में ग्यारह सौ संतानवे सी सी के इंजन देखने को मिलता है विथ फोर सिलेंडर के साथ, जिसमें कि अगर पावर की बात करें तो अट्ठासी बी एच पी छः आर पी एम पर, वहीं टॉर्क की बात करें तो एक सौ तेरह न्यूटन मीटर टॉर्क चौवालीस सौ आर पी एम पर। इसके अलावा अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो पेट्रोल में कंपनी के लिए हम कहते हैं इसका तेईस किलोमीटर प्रति लीटर के हिसाब से। इसके अलावा अगर हम इस गाड़ी के सीटिंग कैपेसिटी की बात करें तो आपको इस गाड़ी में फाइव सीटर की सीटिंग कैपेसिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम इस गाड़ी के बूट स्पेस की बात करें तो आपको इस गाड़ी में दो सौ अड़सठ लीटर्स का बूट स्पेस ऑफर किया जाने वाला है। इस गाड़ी में सैंतीस लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है। वहीं दूसरी ओर अगर हम इस गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो आपको इस गाड़ी में एक सौ तिरसठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर किया जाने वाला है। इसके अलावा अगर हम इस गाड़ी के कर्व वेट की बात करें तो आपको इस गाड़ी में नौ सौ बीस के जी का कर्व वेट देखने को मिलता है। देखो ये सब तो इस गाड़ी की नॉर्मल चीज़। अगर हम इस गाड़ी के कुछ फीचर्स और सेफ्टी फीचर्स की तरफ बात करें तो अगर आप इसका टॉप एंड वेरिएंट लेते हो तो आपको इतने कुछ फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि A B S, E B D, child safety lock, keyless entry, speed alert, crash alert, hill assist, brake assist, eight point two five का टच स्टीयर, जिसमें आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है। तो बिना कुछ टाइम वेस्ट के इस गाड़ी की प्राइसिंग की बात करते हैं कि जो आपके swift का V X I A M T variant है, मतलब ऑटोमेटिक वेरिएंट, वो आपको ऑन रोड कितने का देखने को मिलता है दो हज़ार तेईस में अगर आप इस गाड़ी को अभी ख़रीदते हो तो, जो कि आपको ऑन रोड पड़ता है आठ लाख तीस हज़ार। और इसके अलावा अगर आप इस गाड़ी को फाइनेंस करवाने की सोच रहे हो तो आपको एक डेढ़ दो लाख रुपए भी महंगी रहने वाली है। वो आपके फाइनेंस प्लान के ऊपर डिपेंड रहने वाला है। अगर आप एक प्लान बना रहे हो कि भाई लो बजट में मैं we x I variant लूँ ऑटोमेटिक को छोड़कर, तो आपके पास इसमें V X I manual variant भी रहने वाला है, जो कि अगर आप वैल्यू फॉर मनी की बात करते हो, टॉप सेलिंग वेरिएंट की बात करते हो, तो आपका we x I variant सबसे ज़्यादा सेलिंग में नंबर वन में रहने वाला है और आपके लिए वैल्यू फॉर मनी भी वही वाला वेरिएंट रहने वाला है। बाकी वीडियो क्लास इतना ही रखते हैं। I hope कि आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी और जो कमेंट सेक्शन है आप सभी के लिए खुला है, do comment and let me know कि आप सभी को वीडियो कैसी लगी। और ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। उससे पहले अगर आप में से किसी भी बंदे को अपनी गाड़ी का रिव्यू करवाना हो या चैनल पर कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी हो तो भाई डिस्क्रिप्शन में मेरी gmail है, Contact जरूर करें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कर सकते हो। Thank you for watching.